हेलो गाइस, तो proper civil engineering चैनल में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं irrigation engineering के सौ एस एम सी क्यू एस के बारे में, जो कि सभी तरह के गवर्नमेंट एग्जामिनेशन, डिप्लोमा या फिर डिग्री के जो एग्जामिनेशन होते हैं उसमें आपको काफ़ी हद तक मदद करेगा। आपके एग्जामिनेशंस में और आपके कंसेप्ट क्लियर करने में भी वो आपकी मदद कर सकता है। तो आज का पहला पार्ट है उस irrigation engineering के MCQs का, जिसमें 50 MCQ हम कवर करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला MCQ है, in India rain mostly occur in, जो कि इंडिया में मानसून जो है कब आती है उसके बारे में क्वेश्चन है। ऑप्शंस अगर हम देखें तो ऑप्शन है January to May, June to September, December to April और अक्टूबर टू फरवरी। तो यहाँ पे हम सब जान सकते हैं जून से लेकर सितंबर तक हमारे यहाँ मानसून रहती है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हमारा बी, जून से सितंबर। दूसरा MCQ है, which is correct for irrigation. तो ऑप्शन है increase yield of crops, hydro electric power generation, eliminate mixing of crop and all. तो इरिगेशन अगर हम करेंगे किसी भी जगह पे तो ये सारे ऑप्शंस जो है वो करेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा डी, ऑल। तीसरा MCQ है, what is ill effect of irrigation. तो ऑप्शन है water logging, mosquito nuisance, damp climate and all. तो यहाँ पे भी वो अगर हम ओवर इरिगेशन करेंगे तो ये सारी इल इफेक्ट हमें देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा डी, ऑल। चौथा MCQ है, which is example of lift irrigation. तो ऑप्शन है हमारे पास perennial irrigation, inundation irrigation, well irrigation और स्टोरेज इरिगेशन। तो अगर हम देखें लिफ्ट इरिगेशन मतलब क्या, लिफ्ट यानी उठाना। तो यहाँ पे वेल इरिगेशन है उसमें हम पानी नीचे से उठा करके सरफेस तक लाते हैं। तो यहाँ पे लिफ्ट इरिगेशन का एग्जाम्पल हो जाएगा हमारा सी, वेल इरिगेशन। तो आंसर हो जाएगा हमारा सी। पांचवा MCQ है, if irrigation channel cover 100 kilometre square area then it will known as. तो ऑप्शन है हमारे पास high project, minor project, major project और मीडियम प्रोजेक्ट। तो हम देख सकते हैं कि अगर 100 किलोमीटर स्क्वायर का एरिया कवर करती है कोई भी चैनल तो हम उसको मेजर प्रोजेक्ट के कैटेगरी में प्लेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा सी, मेजर प्रोजेक्ट। छठा MCQ है, which water is available for crops for grow. तो ऑप्शन है हमारे पास gravitational water, capillary water, hygroscopic water और नन। तो अगर हम देखें तो जो क्रॉप जहाँ से पानी लेता है वो कैपिलरी वाटर होता है।
और हाइग्रोस्कोपिक वाटर जो है वो पूरी तरीके से यूज़ नहीं कर पाता, वो अवेलेबल होता नहीं है क्रॉप्स के लिए। और ग्रेविटेशनल वाटर जो होता है वो ग्रेविटी के साथ फ्लो कर जाता है। तो अवेलेबल वाटर के जगह पे हम देखें तो कैपिलरी वाटर जो है वो प्लांट लेकर के प्लांट अपने आप को ग्रो करता है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा बी, कैपिलरी वाटर। और इसके अलावा यहाँ पे एक और क्वेश्चन हो सकता है कि कैपिलरी वाटर जो है उसमें कौन सा फोर्स लगता है, तो वो सरफेस टेंशन की वजह से पार्टिकल के साथ जुड़े होते हैं, वो पानी के जो पार्टिकल्स होते हैं वो। सातवां MCQ है, at which point plant will dead and no longer will available even if water available. तो ऑप्शन है temporary wilting point, dead point, ultimate wilting point और परमानेंट विल्टिंग पॉइंट। तो अगर हम देखें तो पानी अगर उसको मिल भी जाए तब भी प्लांट डेड ही होगा, तो उस कंडीशन को हम बोलेंगे अल्टीमेट विल्टिंग पॉइंट। जिसके बाद अगर प्लांट को पानी दिया भी जाएगा तो वो प्लांट फिर से जीवित नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा सी, अल्टीमेट विल्टिंग पॉइंट। आठवां MCQ है, the soil deposited by river is known as. तो ऑप्शन है हमारे पास लुइस, एल्यूवियल, एओलिन और लेकोस्ट्राइन। तो यहाँ पे रिवर के द्वारा डिपॉजिट की गई सोइल को हम एल्यूवियल बोलते हैं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा बी, एल्यूवियल। नौवा MCQ है, कल्चरेबल कमांडेड एरिया और सी सी ए इज कॉल्ड। तो ऑप्शन है हमारे पास gross commanded area plus unculturable area, B gross commanded area minus unculturable area, unculturable area plus gross commanded area और चौथा है unculturable area minus gross commanded area. तो कल्चरेबल कमांडेड एरिया जो है वो gross commanded area minus unculturable area के इज इक्वल टू होता है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हमारा बी। दसवां MCQ है, time factor is ratio of. तो यहाँ पे ऑप्शन है canal actual run to number of days irrigation, number of days irrigation to canal actual run. Option C है first watering to last watering और डी है नन। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हमारा ए। ग्यारहवा MCQ है, for list which is known as non overflow dam. तो सभी तरह के जो डैम है यहाँ पे ग्रेविटी, अर्थन और रॉकफिल, वो सभी नॉन ओवरफ्लो डैम के कैटेगरी में आते हैं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा डी, ऑल। बारहवा MCQ है, from list which is example of rigid dam. तो यहाँ पे ऑप्शन है concrete gravity dam, earthen dam, rockfill dam और वियर। कंक्रीट ग्रेविटी डैम है उसको हम बोलते हैं रिजिड डैम। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा ए। तेरहवा MCQ है, spillway in dam use to. Dam में स्पिलवे होती है उसका हम क्या यूज़ कर सकते हैं या फिर उसका क्या यूज़ होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन है हमारे पास divert water, discharge water safely, load distribution और इम्प्रूव स्ट्रेंथ। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा बी, डिस्चार्ज वाटर सेफली। चौदहवा MCQ है, which type of spillway is widely use in gravity dam. तो ऑप्शन है हमारे पास side channel spillway, siphon spillway, overflow spillway और ओगी स्पिलवे। और अगर हम देखें तो ग्रेविटी डैम में हम तो वाइडली हम यूज़ करते हैं ओवरफ्लो स्पिलवे। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा सी।
इमेज में आप देख सकते हैं कि इस तरीके का डैम होता है। तो यहाँ पे ये जो है ये पूरा रिजर्वोयर है जहाँ पे पानी स्टोर होता है। ये पूरा डैम कंस्ट्रक्ट किया गया है और यहाँ पे जो ये सारे है वो गेट है जिसके ज़रिए हम पानी को रिलीज़ करते हैं। और यहाँ पे पानी जैसे ही नीचे आता है तो ये सारा जो पार्ट है इसको हम स्पिलवे बोलते हैं। पानी सीधा नीचे नहीं आता, वो इस जो भी रास्ता हम तय करते हैं यहाँ पे उसके ज़रिए नीचे आता है, तो इसको हम बोलते हैं स्पिलवे। ये अलग-अलग टाइप के होते हैं, जिस तरीके का फोर्स होता है पानी का उस तरीके की डिज़ाइन होती है स्पिलवे की। तो यहाँ पे ग्रेविटी डैम के बारे में देखें तो यहाँ पे ओवरफ्लो स्पिलवे हम यूज़ करते हैं। पंद्रहवा MCQ है irrigation capacity of unit water is called. तो यहाँ पे ये ड्यूटी की डेफिनेशन है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा डी। सोलहवां MCQ है total depth of water required by a crop during entire base period of crop is known as. तो ये डेल्टा की डेफिनेशन है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा ए। सत्रहवां MCQ है relation between duty and delta. तो यहाँ पे अगर हम देख के बता सकते हैं कि जो ऑप्शन ए है वो करेक्ट है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा ए। अठारहवां MCQ है if 5000 hectare area is supplied with 5 cumecs water then duty is. तो ये कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन है, तो ऑप्शंस देखें हम तो 1200, 1500, 1000 और 2000। तो आंसर हो जाएगा हमारा सी 1000। उन्नीसवां MCQ है super passage structure is structure in which canal is above drainage, drainage is above canal, canal and drainage is aligned और नन ऑफ अबव। तो सुपर पैसेज जो है उसमें ड्रेनेज जो होती है वो कैनाल के ऊपर होती है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा बी। तो इमेज में आप देख सकते हैं जो नीचे जो है वो कैनाल है और ऊपर जो है वो ड्रेनेज है, तो इस तरीके का स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं सुपर पैसेज। बीसवां MCQ है one gallon water is equal to, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा बी 4.546। इक्कीसवां MCQ है useful soil moisture for plant growth is called. तो प्लांट के ग्रोथ के हिसाब से जो पानी उपयोग हम कर सकते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, तो जैसे हमने पहले MCQS में देखा है उसको हम कैपिलरी वाटर बोलते हैं, या फिर यहाँ पे एक और ऑप्शन हो सकता है अवेलेबल वाटर। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा बी कैपिलरी वाटर। बाईसवां MCQ है a hydraulic structure construct across the river for purpose of rising the level of water and divert to of taking canal is called. तो ऑप्शन है हमारे पास राइजिंग मैन, स्लूश वाल, बैरियर और डाइवर्जन हेडवर्क। तो ये डेफिनेशन है डाइवर्जन हेडवर्क की, जहाँ पे पानी को रोक करके उसका लेवल जो है बढ़ाया जाता है और उसको साइड में दी गई कैनाल के जरिए जहाँ पे हमें इरिगेशन करनी होती है वहाँ पे वहाँ तक पहुँचाया जाता है।
तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा डी। तेईसवां MCQ है, the area in which crop is grown at a particular time और क्रॉप सीजन इज कॉल्ड। तो यहाँ पे ऑप्शन है culturable cultivated area, gross commanded area, culturable uncultivated area और डी ऑप्शन है नन ऑफ एबो। तो इसको हम बोलेंगे ए कल्चरेबल कल्टिवेटेड एरिया। तो आंसर हो जाएगा हमारा ए। चौबीसवां MCQ है, total quantity of water flowing for one day at a rate of the cumecs is called. तो ये वन क्यूमेक्स की डेफिनेशन है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा सी। पच्चीसवां MCQ है, sprinkler irrigation system is suitable when. Sprinkler irrigation system जो है वो कहाँ पे यूजफुल है? तो जहाँ पे लैंड है स्टीप ग्रेडियंट वाली होगी और सोइल जो इरोडेबल होगी, तो उस तरह के कंडीशन में स्प्रिंकलर इरिगेशन काफ़ी हद तक मदद करता है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा ए। छब्बीसवां MCQ है, which place had been account for investigation for Billings creep theory. तो ये थियरी बेस्ड क्वेश्चन है, जो कि बिलिंग्स क्रीप थियरी जो है उसमें हमने कौन सा प्लेस है वो इन्वेस्टिगेशन में लिया था। तो यहाँ पे वो पंजाब वाला एरिया था, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा बी। सत्ताईसवां MCQ है, वाटर लॉगिंग में occur from precipitation, seepage, over irrigation और लोअर इरिगेशन। तो ओवर इरिगेशन के जरिए लॉगिंग होता है वाटर का, तो उसको हम बोलते हैं वाटर लॉगिंग। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा सी। अट्ठाईसवां MCQ है, for diversion of flood water of rivers the type of canal constructed is called. तो यहाँ पे ऑप्शन है link canal, inundation canal, perennial canal और एक्स्ट्रा कैनाल। तो यहाँ पे फ्लड को डाइवर्ट करना है तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा बी, इन्यूडेशन कैनाल। उनतीसवां MCQ है, the canal which is right angle to contour line is called. तो ऑप्शन है हमारे पास side slope canal, inundation canal, perennial canal और लिंक कैनाल। तो जो कैनाल है वो कंटूर लाइन के राइट एंगल में होगी तो उसको हम बोलेंगे साइड स्लोप कैनाल। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा ए। तीसवा MCQ है, अ कंटूर कैनाल। तो यहाँ पे ऑप्शन है is most suitable for hilly area, can irrigate both side, is aligned to contour of that area और डी ऑल ऑफ एबो। तो ये जो ऑप्शन है ए बी सी वो तीनों सही है कंटूर कैनाल के लिए। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा डी। इकतीसवां MCQ है, in canal which loss is very serious loss more water than other losses. तो यहाँ पे ऑप्शन है सीपेज, इवापोरेशन, एब्सॉर्प्शन और लीकेज। तो यहाँ पे जो सीपेज जो है वो बेड से होता है और साइड से होता है, तो ये सीरियस तरीके का लॉस है। तो इसको रोकने के लिए हमारे पास इस तरीके की टेक्नोलॉजी अभी तक मौजूद नहीं है ताकि हम पूरी तरीके से सीपेज को रोक कर रख सके। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा ए। बत्तीसवां MCQ है, berm in canal provide because. तो ऑप्शन है to check seepage, strengthen the canal, reduce evaporation और ए और बी। तो सीपेज को चेक करने के लिए भी यूज़फुल है और कैनाल को स्ट्रेंथन देने के लिए भी यूज़फुल है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा डी।
तैंतीसवां MCQ है Kennedy in his silt theory silt is kept in suspension due to eddies generated from. Option है only from side, only from bed, from all side और ऑल ऑफ अबव। तो यहाँ पे कैनेडी ने क्या एजम्पशन लिया था जहाँ से एडिस जनरेट होती है चैनल में, तो यहाँ पे उसने एज्यूम किया था कि जो एडिस है वो केवल बेड से आती है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा बी। चौंतीसवां MCQ है parabolic glacis fall commonly known as. तो यहाँ पे ऑप्शन है Montagu fall, Sharda fall, English fall और स्ट्रेट ग्लेसिस। तो मोंटेग्यू फॉल जो है पैराबोलिक ग्लेसिस के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा ए। पैंतीसवां MCQ है for design lined canal which formula is commonly used. तो ऑप्शन है हमारे पास Manning's formula, Lacey's formula, Khosla theory और, और कैनेडीज फॉर्मूला। तो यहाँ पे मैनिंग्स फॉर्मूला जो है वो लाइन कैनाल के कंस्ट्रक्शन के दौरान उसकी कैलकुलेशन को करने के लिए हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा ए। छत्तीसवां MCQ है match list one and two. तो आप लिस्ट वन और टू पढ़िए। ऑप्शन है हमारे पास कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा बी, जो कि मैच करता है ए से दो हो जाएगा, बी से चार, सी से वन और डी से थ्री। सैंतीसवां MCQ है और lysimeter is use to measure. तो ऑप्शन है velocity, evaporation, surface run off, evapotranspiration. तो लेसीमीटर जो है उसके ज़रिए हम इवापोट्रांसपिरेशन को मेजर करते हैं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा डी। अड़तीसवां MCQ है which option is suitable for aquifer. तो ऑप्शन है allow store and yield water, allow store but not to yield water, not allow and yield water और डी नन। तो यहाँ पे जो एक्वीफर है वो allow store and yield water जो ऑप्शन ए है वो हमारा राइट हो जाएगा यहाँ पे। पैरामीटर ऑफ एक्वीफर, तो एक्वीफर के अलावा तीन ऐसे कीवर्ड है जो कि एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं अक्सर। तो यहाँ पे पहला है एक्विक्लूड, दूसरा है एक्विटार्ड, तीसरा है एक्वीफ्यूज। तो एक्विक्लूड में क्या होता है, पानी को स्टोर तो करता है लेकिन यील्ड नहीं करता। एक्विटार्ड में क्या होता है, थोड़ा पानी स्टोर करता है और थोड़ा यील्ड करता है। एक्वीफ्यूज में होता है ना कि स्टोर करता है और ना ही यील्ड करता है। उनचालीसवां MCQ है for earthen dam most suitable spillway is. तो ऑप्शन है shaft spillway, straight spillway, ogee spillway और नन। तो ये अर्थन डैम के लिए हम ओगी स्पिलवे प्रीफर करते हैं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा सी। चालीसवां MCQ है guide bank are provided to. तो ऑप्शन है हमारे पास reduce water seepage, balance the distribution, store more water, confine the width of river. Guide bank जो है वो रिवर की जो विड्थ होती है उसको कन्फाइन करने के लिए लगाया जाता है वहाँ पे। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा डी।
इकतालीसवां MCQ है, in arid and uneven land surface which type of irrigation is most suitable. तो एरिड और अनइवन लैंड सरफेस जो होती है उसके लिए हम स्प्रिंकलर इरिगेशन का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा सी। बयालीसवां MCQ है, soil is called saline when its pH value is. तो अगर पीएच वैल्यू कितनी होगी तो हम सोइल को सेलाइन बोलेंगे। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा ए टेन, क्योंकि अगर दस होगी उसकी पीएच वैल्यू तो हम उसको सेलिनिटी हाई बोल सकते हैं। तो यहाँ पे सेलाइन सोइल होगी, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा ए। तिरालीसवां MCQ है, echo sounder is use to measure. तो ऑप्शन है velocity of flow, depth of flow, discharge of flow और विड्थ ऑफ रिवर। तो डेप्थ ऑफ फ्लो जो है वो हम इको साउंडर की मदद से यूज कर, यूज करते हैं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा बी। तो इमेज में भी आप देख सकते हैं इस तरीके का मशीन होता है तो शिप के ज़रिए हम जाते हैं और डेप्थ जहाँ की भी हमें नापनी होती है वहाँ पे इको साउंडर की मदद से हम वेव्स को छोड़ के उसकी डेप्थ नाप सकते हैं। चवालीसवां MCQ है, सिल्टिंग ऑफ रिजर्वोयर। ऑप्शन है हमारे पास increase in capacity of dam, reduce efficiency, reduce capacity और इंक्रीज वाटर फ्लो। अगर हम सिल्टिंग की बात करें रिजर्वोयर में तो वो उसकी कैपेसिटी को रिड्यूस करती है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा सी। पैंतालीसवां MCQ है, why fish ladder provide in weir. तो ऑप्शन है catch the fish, to help the migration fish, to remove silt और ऑल ऑफ अबव। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा B, to help migrating fish. तो इमेज में आप देख सकते हैं कि इस तरीके की फिश लेडर होती है जो कि वियर के साइड में प्रोवाइड की गई होती है, जहाँ पे अगर हम देखें तो हॉट वेदर और कोल्ड वेदर वाली जो फिश होती है उसको आवाजाही में काफ़ी हद तक मदद करती है। और यहाँ पे एक कंडीशन होती है कि फिश लेडर में जो वेलोसिटी होती है वाटर की वो 3.5 मीटर पर सेकंड से ज़्यादा ना हो, ताकि डाउन स्ट्रीम साइड से अपस्ट्रीम साइड तक आती हुई फिश को ट्रैवल करने में कोई मुसीबत ना हो। इसके लिए हम फिश लेडर प्रोवाइड करते हैं। तो छियालीसवां MCQ है, Houghton's equation is related to measure. तो ऑप्शन है हमारे पास rate of flow, evaporation, infiltration और इवापोट्रांसपिरेशन। तो इन्फिल्ट्रेशन जो है वो होटन्स के द्वारा दिया गया इक्वेशन है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा सी। सड़तालीसवां MCQ है, to measure evapotranspiration which tool helps. तो लेसीमीटर जो है वो इवापोट्रांसपिरेशन नापने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा डी। अड़तालीसवां MCQ है, unit hydrograph is graph which represent. तो यूनिट हाइड्रोग्राफ जो है वो वन सेंटीमीटर ऑफ रन ऑफ को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा सी।
उनचासवां MCQ है हाइड्रोग्राफ is plotted between. तो ऑप्शन है हमारे पास time and rainfall, discharge and run off, discharge and time और डेप्थ एंड रेनफॉल। तो हाइड्रोग्राफ जो है वो डिस्चार्ज एंड टाइम के ग्राफ को रिप्रेजेंट करता है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा सी। तो इमेज में भी आप देख सकते हैं एक साइड में डिस्चार्ज होगा, दूसरी साइड में टाइम होगा, तो बीच में जो भी हम ग्राफ दौड़ेंगे उसको हम बोलेंगे हाइड्रोग्राफ। पचासवां MCQ है और हाइड्रोग्राफ is plotted between. Option है हमारे पास और time and rainfall, discharge and run off, discharge and time and intensity and time. तो यहाँ पे हाइड्रोग्राफ जो है वो इंटेंसिटी वर्सेस टाइम का होता है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा डी। तो दोस्तों, तो ये पहला पार्ट के पचास MCQs थे इरिगेशन के, और दूसरे पचास आने वाले हैं कुछ ही समय में इस चैनल पे। तो अगर आप लोग नए हैं इस चैनल पे तो आप लोग सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। जल्द ही दूसरे पचास MCQs आएंगे irrigation engineering के इसी चैनल पे। ओके गाइस, तो जुड़े रहिए हमारे साथ और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।